कि नमस्कार प्यारे बच्चों कैसे हो आप अमीरी तत्राओं आप तो पुसल पुलवक होंगे और पठाई के साथ साथ आप अपनी स्वास का भी उत्तम ध्यान दे रहे होंगे कि अभर टिर्यार है अज स्मय का सबीग करना चाहिए अज और जहांते हो आज जो समय जलता है कर दो कि अधान बिकर समस्ता कर रहें चर्ण समय करना सत्राइब उसे वेल्थ में दवाना नहीं चाहिए अधर हम अपने समय का सही से उप्योग करेंगे तो निश्ची की हम सपलता हमारे हाथ लगे तो प्यारे बच्चों इसे सुविचार के साथ हम अपने परिसर अध्यन भाग दो का जो पार्ट है माँ पार्ट है मराठा सल्दा भोष्लो का परागुमी घराना इसका अध्यन करेंगे प्यारे बच्चों सबसे पहले बात तो मैं आपको यह बताने ना चाहता हूं कि हमने पहले पार्ट में पड़ा था सीवाजी का पूरा नाम क्या था सीवाजी सहाजी भोषले अधार वो भोषले परिवार से क्या थे उहां के वनसरस्ते हो ठीक है तो उस भोषले परिवार में कौन-कौन से लोग थे उनके माता-पीता कौन थे हम फुड़ा बहुत पहले भागने भी पढ़ चुके हैं पार्ट एक में और इसकी जानकारी हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे लेकिन आज के पार्ट में हम चल्षा करन कि महालाश्त में जब सीवादी महालाश्त का समय था तो किस प्रकार के इस्थिटी थी तो सुर्वी माराठा सर्दाद की किस प्रकार से महालाश्त की अंदर जो माराठे हुए वह काफी सूर्वी थे सौर की परंपरा मराठों ने किस प्रकास से अपनी सुर्ण और वीजय ता को वह ने हम जोंग जानकारी करें के लिए हम चलते हैं अपनी बाठे कुछ तक इन पॉर्ट तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हो तीसरा पार्ट मराठा सरदार भोस्तलों का पराक्रमी घराना ठीक है घराना मतलब आप कह सकते हो कि जो उनके पराक्रमी जो घर थे या जो घराना था बहुत सारे घरों का समूँ था ठीक है जो उनके वनसर्ज थे यो पराक्रम पर पराक्रम दिखाए तो जो भोसले परिवार के लोग थे इनकी जानकारी हम इसमें पढ़ने वाले सबसे पहले प्यारे बच्चों आपको पहले ही पार्ट में पढ़ाया गया था कि जिस समय सिवाजी महाराज का ज और यह प्राहर आपस में क्या करते थे एक दूसरे से युद्ध करते थे और युद्ध करते समय जो इसके गंभिर परड़ाम थे वो सामाने जन्ता को उठाना पड़ता था तो ठीक है तो यही हम इस सिर्शक के अंदर जानने वाले अस्तिरता का समय लेकिन आपको फिर सुराज के अस्थापना में किया ठीक है तो चलो हम देखते हैं संतों ने जिस प्रकार लोगों के मन में भक्ति भाव का संचार किया उसी प्रकार बीर्मनाठा सरदारों ने महाराश्ट में सौरे परपरा का निर्माड किया प्यारे बच्चों जिस प्रकार से जो संत थे सं संतों ने लोगों के मद में क्या निर्मार किया क्या संचाल किया भक्ति-भाव का की आप इस्वल की भक्ति सरल तरीके से कर सकते हो इस्वल की भक्ति के लिए हमें भटकने की जवुरत नहीं है हम सामाने जनता क्या कर सकते हैं हम सामाने तरीके से भी इस वर की भक्ती को कर सकते हैं ठीक है और हमें दोस्तों के से पर दया करना चाहिए हमें कभी भी हिंसा का मालक अपनाना नहीं चाहिए और सर्व जाती पाती को एक समान समझना चाहिए इस प्रकाल संतों ने हमें सिक्षा दी यह हमने पढ़ा था और इसी के साथ साथ महाराश में कुछ वीर मराथा सरदार भी हुए, जियों ने क्या किया महाराश में सोर की परणपरा का निर्मार किया तो देखो, वह समय अत्यन्थी अस्तिर्ता का समय था महाराश में बीजापूर के आदिल साह और एहमत नगर के निजाम साह के बिच हरमेशा युद्ध होता था जैसे मैंने आपको बताया था कि महाराश दो हिस्सों में बढ़ गया था एक हिस्से पे किसका राज था पीजापूर के आदिल सा का और दूसरे हिस्से पे किसका अधिकाल था एमबत नगल के निजाम सा का तो प्यारे बच्चों इंग में हरमेशा युद्ध हुआ करता था ये दूसरे के कटर सत्रू थे युद्ध के लिए सेना की आउसकता होते थ करते थे मराठा सर्दारों के सूर्वीर मराठा सर्दार अब आप जानिए कि मराठा सर्दार कौन थे मराठा जैसे जीवत वाले और सूर्वीर थे मराठा पहली बार तो बहुत ही जिद्धी और साथ ही साथ में वह सूर्वीर भी होते थे अर्थात बहुत ही वीर होते थे वे जैसे ही साहसी थे, साहसी तथा स्वामी भक्त भी थे, मतलब वैसे ही हो क्या थे, साहसी अल्था तो बहादूर भी थे, और स्वामी भक्त, स्वामी भक्त का अल्थ होता है, अपने मालिक के प्रती वफादार, वो अपने मालिक के प्रती काफी वफादार थे, युद्ध में बड़े बड़े पराक्रम दिखाना उनके लिए गर्व की बात थी मराठो में ऐसी भावना थी कि हमारे लिए गर्व की बात होगी अगर हम युद्ध के अंदर पराक्रम दिखाये तो ठीक है जिससे हमारे मान और मर्यादा क्या होगी काफी बढ़ेगी हाथ में भाला, कमर में तलवाल लटकाए सासी मराथा जवान घोड़े पर सवार होकर अपने सर्दारों की सेना में सामिल होते थे ठीक है, उनका रूप देखा किस प्रकार से था हाथ में तलवाल लिये रहते थे कमर में तलवा लटकाए रहते थे, हाथ में भाला लिये रहते थे और वो घोड़े पर सवाल होकर के अपने सर्दारों की सेना में जाकर के सामिल होते थे उनके पास सेना रहती थी और जितने मराठा ये सुर्विर थे उनके पास स्वयन की सेना होती थी सेना रखने वाला मराठा सर्दार जब भी सुल्तान के पास जाता था तो वह उसे अपनी नौकरी में रख लेता था कौन आहमाद नगल के आप जा सकते हो आहमाद नगल के निजाम सहा के पास या आदिल सहाड जो भीजाबूल का था उनके पास जब भी इन सुर्वीर होते है और सातमी ये स्वामी भक्त भी होते है सुल्तान उसे सर्दाल का पद देता था मतलब जैसे वो जब जाते थे सेना में उनको भलती रख लिया जाता था नौकरी पे तो कभी-कभी उन्हें सर्दाल का पद भी प्राप्त हो जाता था मनाटों को कभी-कभी जागिर भी देता था जागिर का अल्थ है कोई छित्र जो था वो छित्र उन्हें क्या किया जाता था जागिर के रूप में दे लिया जाता था अल्थात उसकी देख रेक उसके कलता धलता वे सर्दार स्वैम होंगे अल्थात कौन वो मराठे जागिर पाने वाला सर्दार अपने आपको उस जागि थे ठीक है अब कौन मनाटा सर्दार थे उनमें सिंद्ध खेड के जाधो फिर तर्डड के निम्बाल कर मुधोर के घोल पड़े जावली के मोरे तथा एलोरा के भोफले आदी प्रमुख सर्दार थे यह कुछ प्रमुख सर्दार थे मनाटो में जो क्या थे विजापूर और आदिल साह के सुल्थान के दर्बार में जो थे अब सिंद्ध खेड के जाधो देवगिरी के याधो के वनसस थे कौन थे जो सिंद्ध खेड के जाधो थे ठीक है तो जो देवगिरी जहाँ वहां के याधो के वनसस थे हो शिवा जी महराज की माता जी जीजा भाई सिंद खेड के लखु जी जाधो की बेटी थी ठीक है तो प्यारे बच्चो जीजा माता और जो उनके पिता थे सिवा जी के सहाजी राजे इनकी जो वनसावली थी हम अगले पार्ट में विस्तित तौर पे पढ़ेंगे क्योंकि ये आगे आपके पाठे पुस्तक में दिया गया है आपके वाल इतना ही समझ दीजिए कि जो लखु जी जाधों थे सिंद के खेड के जीजा भाई क्या थी उनकी बेटी थी और जीजा भाई आप कौन है आपको अच्छे से पता है जीजा भाई सिवाजी की माता थी अगला आपको हेडिंग देखे रखा है सौर की परंपरा अभी जो सर्दार जो थे जो एहमत नगर के और विजापूर के जो सुल्तानों के दर्मार में थे जिनके अनाम अभी हमने जाना जो थी कौन-कौन थे सिंदेखेड के जागव, फल्टर के निम्बालकर, मोधोल के गोल पड़े, जावली के मोरे और एलोरा के वोसले यहोंने महाराश्टर में सौर की परंपरा स्थापित की, लेकि प्यारे बच्चों इनमें भी कुछ कमिया थी, क्या कमिया थी हम देखते हैं, यह सर्दार बड़े सूर्विर थे, परंतु उनमें से कई सर्दार में परस्पर बड़ी सतूता थी, यह आपस में लड़ते थे आपस में इनमें दुस्मनी थी, संगटित होकर परस्परी की लिए कुछ करना चाहिए, ऐसा विचार बे कभी नहीं करते थी, उनके मन में ऐसा कभी ख्याल नहीं आता था, कि हम क्या कर रहें, हम मुगलों की गुलामी कर रहें, और हम एक दूसरे को ही माल करके मर रहें, माल भी नहीं सोचते थे, यही करण था कि उनका सौर उस समय दूसरों के काम आता था, दूसरे के काम मतलब किसके काम, आदिर्सा और बीजापूर के काम आता था, लेकिन ऐसा होते हुए भी मराठा सर्दारों ने महाराश्ट के हजारों जवानों में वीर्ता की भावना भरी, फिर भी इहोंने क्या किया, अपनी वीर्ता से, अपनी सौरता से महाराश्ट के जो हजालों बीर जवान थे, उनको ये प्रेणडा के स्लोध बने हो, उनने बहुत से पराक्रमी बीर तयार किये, मराठा सर्दारों ने महाराश्ट में सौर परंपरा को झीवित रखा, तो इ महाराश्ट के सूर घरण में से एलोरा का घृतले घरणा बहुत ही बहदू रिंगला, और इस परिवाल के कौन थे, प्यारे बच्चों, सिवाजी महाराश्ट थे, जो की काफी बीर निकला उस समये, प्यारे बच्चों, उस समये एक और बात है, घ्रिस्भेश्वार का मंदिर जीन अवस्था को प्राप्त हो चुका था प्यारे बच्चों आसे लगबग स्रिवाजी महालाज के समय की बात है चार्सव वस्पूरु की बात कि उसनमें जो एलोरा की गुफाय थी उसके पास एक खिर्ष्ट लेस्वर नाम का सुन्दर मंदिर था परंतु वह मंदिर बहुत ही जीन जीन आप समझ सकते हो बहुत ही पूराना हो गया था और बहुत ही बीचित अवस्था में दिखाई दे र गया था इतने महान देवता और उनके मंदिर की ऐसी दूर्दसा ठीक है उस मंदिर को देखकर भक्तों को बड़ा दुख होता था जो भी भक्तगर उस मंदिर में आते थे जब देखते थे कि इतनी महान देवता कि इतनी भयंकर दूर्दसा हुई है कि मंदिर पुजारी कोई बाहस से आगंतु कुछ मंदिर को देखनी आते थे तो उन्हें भी बहुत पिड़ा होते थे किल्टु उसकी मरमत की बात कौन सोचता कोई उसकी मरमत की बात नहीं सोचता था मरमत मतलब वापस उसे उसी अवस्था में या उसे बनवाने की बात ऐसी बात किसी के मन में नहीं आते थे सबके बहुत देख करके चले जाते थे एक सिव भक्त रोज नियम पूरवग उस जीन मंदिर में आता देंगी प्याले बच्चों एक सिव भक्त ऐसा भी था जो इस पुराने मंदिर में रोज आता था नियम से सिव लिंग पर बेल पत चडाता था और मंदिर की जिन घीवारों की मरमत करवाई एक दिन ऐसे ही आते आते उसने क्या किया कुछ मजमाज़व को अपने साथ लिया और जितनी भी दिवारों पर जरा रे पड़े थी उसकी उसने मरमत करवा दिया और मंदिर को फिर से उसने एक नदम नया कर दिया उसकी सारी वेवस्ताएं ठीक कर दी जो जो भी वहां पे असुविराय थी यह आप कह सकते हो कि जी वापस लॉट आई यह सब किस ने किया कौन था यसी उबग वे थे मालो जी राजे होसले जियोंने यह सारे मतलब चीजों को उने पूर्ण रूप से व्यवस्ति रूप से किया उहां पर और इसके बास से क्या हुआ कि उसकी व्यवाव वापस आ गई अल्थात आप समझ सकते हो पुजारी वापस मंदिर में आ गए रोज सुबह साम वहां पर फिर से भजन और खिरतन होने लगे ठीक है आगंतुक जो भी आते थे फिर उस मंदिर की वैवावताव को देख करके वो गदगद हो जाते थे यह सब करने वाले थे मालो जी लाजे भोशले जिनके बारे मे प्यारे बच्चो इनकी वंसावली और शीवाजी की वंसावली अब हम इसके बारे में अगले पार्ट में पढ़ेंगे अर्था भाग दो में जानेंगे तो हम चलते पीर से अपने श्यांपट की और तो प्यारे बच्चों मैं उमीद करता हूँ कि आज आपको इसमें मैंने बताया और स्थिंता का समय सुर्वी मरठाश्वकार सौर की परफ़दा और घ्रिस्ट प्लेश्वक का मंदिर आपको अच्छे से समझ में आया हूँ